हेलो एवरीवन, बच्चों की छुट्टियाँ चल रही हैं, ठंड भी बहुत ज़्यादा है। तो जैसे ग्यारह बारह बजे खाना खा लेते हैं तो उसके बाद शाम को फिर मन करता है कुछ snacks खाने का। तीन तीन चार चार टाइम खाना तो खाया नहीं जाता। तो उसके लिए मैं आज आपके साथ एक बहुत ही अच्छी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत मिनटों में झटपट बनने वाली है और इसमें आपको टिक्की का स्वाद मिलेगा। इसके साथ एक ऐसी चटनी बनेगी जो कि नॉर्थ और साउथ का फ्यूजन है और बस आपको कोई दही, कोई मीठी चटनी, हरी चटनी, किसी चीज़ की अलग से ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये बहुत ही अच्छा और टेस्टी snacks बनता है। टोटल आठ नंबर बनेंगे, आठ टिक्कियाँ बनाऊँगी तो उसके लिए मैंने आठ आलू को ग्रेट कर लिया है। आलू में बिल्कुल भी लम्ब्स नहीं रहनी चाहिए, गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, उनको बहुत अच्छे से हम मैश कर लेंगे, चाहे आप मैशर से कीजिए, चाहे आप ग्रेट करके कीजिए, जैसे करना चाहें वैसे कीजिए। तीन चम्मच डाली मैंने उसमें सूजी और तीन चम्मच डाला है मैंने उसमें बेसन और कुछ डाले हैं थोड़े से मसाले, पिंच ऑफ हल्दी, स्वाद अनुसार नमक, स्वाद अनुसार धनिया पाउडर, वन टीस्पून से वन एंड हाफ टी स्पून धनिया पाउडर डाला है और एक चम्मच डाला मैंने इसमें चाट मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला और जीरा पाउडर और हरा धनिया। इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। कुछ चीज़ें मैंने मसालों में ना मिक्स करके इकट्ठा करके रखती हूँ, इसलिए अलग अलग आपसे अलग अलग आपको इस वीडियो में डालते हुए नहीं दिखाई दी होगी। इन सब मसालों को हम बहुत अच्छे से मिक्सिंग करेंगे। सूजी और बेसन जो है उसकी भी बहुत अच्छी मिक्सिंग हो जाएगी। बस ज़्यादा इसको हमें इस मसाले को बना के बहुत देर तक रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप हाथों का चिकना कीजिए और उसी वक्त बनाना शुरू कर दीजिए। मैं ये चकले को पोंछ रही हूँ क्योंकि फिर मैं बना के इसमें टिकिया को रखूँगी। हाथों को थोड़ा सा ग्रीसिंग कर लीजिएगा, चिकना सा कर लीजिए। बहुत कम ऑयल में बहुत ही बनने वाला टेस्टी नाश्ता है और इसकी chutney की रेसिपी तो मेरे चैनल पर पहले से ही है, उस चटनी को उसके साथ बनाइएगा। आपको कोई भी अलग अलग चटनियाँ बनाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, सिर्फ आप उस चटनी के साथ इस रेसिपी को एंजॉय करेंगे ना, आपको बहुत मज़ा आएगा खाने में। हमने आलू का एक रोटी के बराबर जितना हम लेते हैं ना आटा लोई, उतना ली और उसको हाथ से गोल गोल करके हम थोड़ा सा उसको हल्का सा दबा के हमने तवे को प्रीहीट किया, उसमें अच्छा सा ऑयल डाला है थोड़ा और उसमें रख लेंगे। एक बार में मैं चार टिक्कियाँ रख रही हूँ बस। और गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे, बहुत हाई फ्लेम पर नहीं करेंगे। अगर हाई फ्लेम पे करेंगे तो हमारी टिक्कियाँ जल सकती है। पाँच से सात मिनट के बाद आपको लगेगा कि हाँ ये थोड़ा क्रिस्प होने लग गई तो हम उसको पलट देंगे। और देखिए तवे को लेके मैं इस तरह से ना हिला रही हूँ ताकि ऑयल चारों तरफ से फैल जाए और हमारी टिक्कियाँ बिल्कुल भी चिपके ना, क्योंकि ये थोड़ा गहरा वाला तवा है और जो टिक्की बनाने वालों का तवा तवा होता है ना वो फ्लैट होता है, समतल तवा होता है, तो उसमें उनका जो ऑयल है ना बहुत अच्छे से फैला रहता है तो उनकी टिक्की जलती नहीं है। अब देखिए इसको मैंने सब टिक्कियों को मैंने फोक की मदद से पाँच मिनट के बाद पलट दिया है। इनको पलटने के बाद हम दूसरी तरफ से भी क्रिस्प होने का वेट करेंगे। जैसे जैसे क्रिस्प होंगी पकेंगी वैसे इस, इसमें थोड़ा सा ऑयल भी कम होता जाएगा, जो इसके अंदर ऑयल डाला ना हमने कढ़ाई तवे के ऊपर, ये भी कम होने लग जाएगा। बस जब चारों टिक्कियाँ थोड़ी थोड़ी सिक जाएंगी तो उसके बाद हम नेक्स्ट काम की तरफ जाएंगे। हमने इनको थोड़ा सा अच्छा सा क्रिस्प बनाना है। क्रिस्प बनाकर जो खाते हैं ना उसका मज़ा ही अलग है। हमने फिर से पलट दिया। अब बहुत अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। कलर भी बहुत अच्छा और खाने में तो बहुत ही टेस्टी होती है, क्योंकि इसमें हमने चावल डाला है, सॉरी इसमें हमने बेसन डाला है तो उससे बाइंडिंग बहुत अच्छी हुई है, और हमने सूजी डाली है तो उससे क्रिस्प बहुत अच्छी होंगी टिक्कियाँ। बस थोड़ा सा, और जो बीच बीच में जो ऑयल इकट्ठा है ना उसमें हम एक टिक्किया, क्योंकि दोनों साइड से सिक चुकी है, उसको लेंगे और थोड़ा सा फ्लैट कर देंगे और पाँच सात मिनट के लिए इसको सेक लेंगे। उसके बाद दूसरी, तीसरी, चौथी जितनी भी हैं एक बार में आप चार टिक्कियाँ बहुत आराम से बना सकते हैं। आप डोसा तवा में भी बना सकते हैं इसको, उसमें तो ये और भी कम ऑयल में बन जाएगी। बस हमें यही ध्यान रखना है कि हमें इनको क्रिस्प अच्छे से होने देना है ताकि हमें आलू कच्चा कच्चा ना लगे, और बेसन का जो स्वाद है ना और सूजी का, वो इसमें बहुत ही यूनिक टेस्ट डेवलप करता है। आपकी टिक्किया तैयार हो गई है। चटनी को प्लेट नीचे से सर्व कीजिए, ऊपर से टिक्किया डालिए, फिर ऊपर से फिर से चटनी डाल दीजिए और इन्जॉय कीजिए गर्मा गर्म इस टिक्की को। और नहीं तो आप अलग से टिक्किया लीजिए, अलग से चटनी लीजिए, तब आप खा के एंजॉय कीजिए। मेरे बच्चों को तो इतनी पसंद आई कि बेटा बोला कि मम्मी स्कूल में टिफ़िन के लिए भी कई बार हमें snacks में यही दे देना। देखिए, और एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा, और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को like, share, subscribe and comment कीजिएगा। और chutney की रेसिपी का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगी, प्लीज़ chutney की रेसिपी को भी वॉच कीजिएगा। Bye bye.